हेलो एवरीवन, मैं वशिष्ठ और आप सभी को स्वागत कर रही हूँ मेरी चैनल MojarBakso में। सो गाइस, अभी बज रही है घड़ी में 4:57, मतलब after 3 minutes later it will be 5 o'clock. After 3 minutes later it will be 5 o'clock, मतलब मैंने इवनिंग टाइम में ये क्या कर रही हूँ, डिनर, lunch और ब्रेकफास्ट, मतलब मैं सुबह से कुछ भी नहीं खाया और अभी क्या है सिर्फ चिकन और राइस है। सो, अभी मैं तो बहुत ही भूखी हूँ। सो, अभी मैं खा रही हूँ और खाने का टाइम आप लोगों के साथ बहुत सारा बातें करूँगी, ठीक है। आप लोग वीडियो का एकदम एंड तक देखना, ठीक है। सो गाइस, आज तो मुझे अपने आप को ना बहुत लकी लग रही है क्योंकि मैंने आज बाहर से आई और आके सरप्राइजिंगली चिकन खा रही हूँ। अदरवाइज मैं तो बाहर से अच्छे अच्छे खाने का, मतलब बिरयानी, रोल, इस तरह का खाने का बोन्स के घर में आके दाल खाती और भेज खाती हूँ। सो गाइस, आज मैंने सुबह 6 बजे कोलकाता जाने के लिए घर से निकली और अभी मैंने जब घर में आई तब देखी कि 3:30 बज रही है। मतलब सुबह तो कुछ खा के नहीं गई और ट्रेन में इतना भीड़ थी ना, खाऊंगी कैसे, और रास्ते में तो कुछ भी नहीं खाई। और मतलब मैं आज पूरी दिन ना बहुत बिज़ी थी, तो खाने के लिए तो कुछ टाइम नहीं मिली। तो मैंने इतना टाइम से बोल रही हूँ कि चिकन हुआ, चिकन खा रही हूँ, बट सच में ये है कि मेरे पेट एकदम खाली है, लेकिन खाने का भूख चले गई है। My appetite has gone. So guys, so मुझे लग रही है कि शायद मेरी एसिड वैसिड कुछ हो चुकी है, बट इतना पूरे दिन भूखी रहना ये भी अच्छी नहीं है हेल्थ के लिए। और कभी-कभी ऐसे होती है कि कुछ ऑप्शन नहीं रहती है, तुम्हारा बहुत ही भूख लग रही है लेकिन कुछ ऑप्शन नहीं मिलती है। तो वैसा ही आज मेरे साथ हुआ। सो, मैंने आप सभी को भी बोल रही हूँ कि टाइम का खाना ना टाइम में ही खा लेना चाहिए, वरना आप में भी किसी को मेरी जैसा हो सकती है। खाने के लिए पेट में बहुत सारा जगह है लेकिन खाने का मन नहीं करेगी। किसी किसी को तो एसिड भी होती है। मैंने सबको नहीं बोल रही हूँ क्योंकि सबका हेल्थ एक जैसे नहीं होती है। जिन लोगों को हेल्थ मेरी जैसी है मैंने उन लोगों को ही बोल रही हूँ। सो, आप लोगों का अंदर से किसी किसी ने ये सोच रही है कि मैं इतना कुछ डायलॉग दे रही हूँ, क्या मैं खुद ये सब कुछ करती हूँ? सो, जी नहीं, मैं एक दिन भी घर में पूरी नहीं रहती हूँ, मैं बहुत बिजी रहती हूँ। सो, आज के लिए बाय बाय, बहुत ही जल्द मिल रही हूँ अगली किसी वीडियो में, और thank you for watching the full video.